Hello students, कैसे आप होपा पच्छी होंगे? तो आज हम विस्कस करने वाले हैं myopia and hypermetropia जो eyes के defect है, ये vision defect है देखो myopia and hypermetropia में उत्धा क्या है? जो eyes का power of accommodation होती है ना कि नज़्दीक की बस्तों को देखना फिर एकदम से दूर की बस्तों को देख लेना वो power of accommodation धीरे धीरे जो है वो खतम होने लग जाती है और फिर ये defect जो हो हो जाते है हमारी eyes के अंदर तो देखो myopia क्या होता है myopia को हम near sightedness भी बोलते है ना near sightedness भी इसको हम बोलते है यानि कि nekt drishty dose आप इसमें confusion ये रहता है कि nekt drishty dose है तो मतलब हमें नजदीक नहीं देखेगा लेकिन ऐसा नहीं होता है इसमें हम नजदीक की बस्तों को देख सकते हैं वट जो distinct vision होता है दूर का जो vision होता है वो हमें नहीं देखता है अब question आता है कि इसको near sightedness फिर क्यों बोलते हैं तो यहाँ पर हम इसको समझने की कोसिस करेंगे देखो जैसे ये lens है हमारा eyes का और यहाँ पर क्या होता है यह जो normal eyes अगर हम देखते है नॉर्मल eyes में अगर हम देखते हैं तो इसमें जो image की formation होती है आपको पता है वो होती ह है रेटीना के उपर यहां पर जो normal यहां पर इसको माण के चुरा आपको यह यहां रखा तो इसकी image की formation कहा हो जाती है नॉर्मल eyes में वो ते है रेटीना के उपर लेकिन यहां पर क्या हो जाता है near citerness में myopia में क्या हो जाता है कि जो immense की formation होती है अब वो retina पे ना होती हुई वो कहाँ हो जाती है इससे पीछे ही हो जाती है near हो जाती है near हो जाती है retina के lens के near नजदी की हो जाती है इसलिए इसको हम नियर citerness भी बोलते हैं इस तरह से यह आपका prince black जैसे यह यहाँ पे होना चाहिए ने इसकी यहाँ पे converge होनी चाहिए यह race और image वहाँ पे भढ़ना चाहिए बट यह कहाँ बन जाता है यहाँ पे यह बन जाता है चीक है और इसका इसको फिर हम बोल देते हैं near citerness तो इसका जो infinity वाला इनफिनिटी से पहले ही जैसे इनफिनिटी का point है मारा जैसे इनफिनिटी point है तो यह कहाँ आ जाता है near नजदीक आ जाता है यहाँ पे आ जाता है near to infinity यहाँ पे यह point जो आ जाता है और जिसके कार्ण क्या हो जाता है यह इसका जो convergence होती है यहां पे वो मिस्दिक हो जाती है नियर जो हो जाती है इसलिए इसको हम नियर साइटरनेस जो हो बोलते हैं अब इस defect को इसका पहले तो एक cause देख लेते हैं cause क्या है इसके दो cause first cause क्या है कि ये जो करवीचिर होता है इसका ये जो करवीचिर है इसका lens का ये elongation हो जाती है elongation off lens या curvature off lens तो elongation होनी की वज़ा से यह in mist इस तरह से ये curvature इसका size बढ़ जाता है elongation हो जाती है इसकी और ये ठिक हो जाता है जिसके कार्ण इसकी focal length भी कम हो जाती है इसकी focal length जर्बी दूरे मेरे इस बना रहा था तो इसकी focal length जो हो यहाँ पे आ जाती है एक तो इसका यह कार्ण होता है Second Rights काày क्या होता है कि जो i-wall होती है हमारी उसका size जो हो increase हो जाता है i-wall जो हो increase हो जाती है i-wall means जैसे इस तरह से i-wall benेगी न यहां पे यह जो हमारी i-wall है इस तरह से इस तरह से आई वाल होती है ना ये वाले तो ये इसका साइज जो हो बड़ा हो जाता है इसका साइज जो हो बड़ा हो जाता है आई वाल जो हो साइज इंक्रीस हो जाता है इसके कान भी इसमें जो ये जो कनवर्स होती है रेस ये पहले ही हो जाती है तो ये दो कान इसके होते अब बात आती है कि इसको diagnose कैसे किया जा सकता है इसको ठीक कैसे किया जा सकता है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे यहाँ पे हम एक सही power का क्या लगाएंगे concave lens का use जो हम करते हैं यहाँ जो हमारी eyes का lens होता है जब वो myopia में हो जाता है तो फिर इसमें हम क्या लगाते हैं concave lens जो हमें लगाना पड़ता है और फिर यह क्या करता है इससे जैसे rays आती हैं यहाँ से तो यह इस समस्या को जो हो दूर कर देता है इस तरह से और यह फिर यहाँ पे जो इसका image बनता है फिर वो retina के उपर जो बन जाता है जब आपस में concave lens जो हम लगा देते हैं इसका जो point होता है that is far point जो होता है वो फिर normal जो हो जाता है इनकी वो nearer to infinity हो जाता था infinity से पहले ही बन जाता था जैसे आप बहुत दूर देख रहे हैं तो बहाँ पे infinity से पहले ही far point हो जाता है तो इसलिए आपको बहुत दूर जो वो नहीं दिख रहा होता है तो फिर इसको फिर आप concave lens के दौरा जो हो इसको आप defect को दूर कर सकते हैं ये तो होगी myopia की बाद़ second जो defect आता है that is hypermetropia और hypermetropia जो होता है इसको हम secondly क्या बोलते है hypermetropia को हम बोलते है far sightedness far sightedness far sightedness means दूर दृष्टी दोस दूर दृष्टी दोस means कि इसमें आप दूर की बस्तों को तो देख सकते हैं distant का जो vision होगा उसको आप बिलकुल साफ देख सकते हैं लेकिन जो near नजदीक की जो बस्तों होती है उनको आप नहीं देख पाएंगे far sightedness का मतलब यह नहीं कि दूर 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 देख पाएंगे नहीं इसमें आप नजदीक नहीं देख पाएंगे और दूर आप देख पाते हैं अब इसका जो reason है वो क्या है एक तो इसमें होता क्या है देखो reason बाद मैं करेंगे इसमें होता क्या है इसमें जो near point होता है near point मैंने बता है आपको that is 35 cm जिसके उपर आप फिल्कुल साफ जो वो देख सकते हैं इसमें होता क्या है कि जो near point होता है हमारा वो 25 cm से अवे हो जाता है 25 cm से आवे हो जाता है । इसलिए हम कही रा पढ़ने की कोशिच करते हैं जिनको मतल मतलब यह डिफेक्ट होता है तो थोड़ा सा ऐसे पढ़ने की विए थोड़ा सा दूर रखो तें मेरे से पढ़ा जाएगा कि एंग तो फिर उसको पढ़ने के लिए 25 cm से दूर उस object को रखना पढ़ता है तो ये होता है इस case में अब इसके cause देखते हैं hypermetropia का cause क्या होता है first इसका reason होता है कि जो इसकी focal length होती है focal length जो होती है lens की वो क्या हो जाती है increase हो जाती है focal length इसकी बढ़ जाती है your second क्या होता है इसका जो eyeball का size होता है eyeball का size मैंने बतायब आपको जैसे इस तरह से size है ना eyes का इस तरह से यह size जो है वो कम हो जाता है इसका size जो हो decrease हो जाता है यह दो reason होते है और basically होता क्या है इसमें अगर आप इसको diagramatically संजने की कोसिस करें तो मैंने मताया आपको नियर point जो होता है जैसे हमारे eyes का lens है और यह इसका principal axis बना दिया है यह वो point है जहां पर रेटिना रेटिना के उपर इसका image जो बनता है अब far sightedness है यह ना normal eyes में जो होगा वो क्या होगा image की formation रेटिना के उपर होती है और यह इसका जैसे normal and that is इसका क्या बोला मैंने नियर point होगा नियर point होगा that is 25 cm अब यह नियर point जो होता है hypermetropia में यह दूर हो जाता है कैसे इस तरह से अगर आप इसको देखेंगे इस तरह से यह जो नियर point होता है हमारा यह दूर हो जाता है यहां चला जाता है and that's a minus इसको represent कराऊं यहां पर यह चला जाता है होना इसको यहां पर चाहिए जिसके कार्ण क्या होता है यहां पर जो rays of light जो converge होनी है वो रेटिना पर नहीं होती है वो रेटिना से परे हो जाती है इस तरह से यह रेटिना का part है तो यह यहां जाकर converge होती है जैसे यह आईस हमारी इस तरह से आईस है यह इस तरह से इस तरह से इस तरह से यह यहां पर बढ़नी चाहिए रेटिना पर लेकिन यह कहां बढ़ रही है इससे दूर बढ़ रही ह कारण मैं नPOSकी बता दी है, एक तो इसकी focal length ही decrease हो गये, तब ये आगे जाकर बन रहा है, और second eyeball का size ही कम हो गया, यहाँ पिल сил का size हो ना चाहिए था, लेकिन आब इसका size ही कम हो गया, यहाँ होना चाहिए था ना इसका, परेटिना से दूर बन रहा है इसको farsightedness बोला far मतलब दूर बन रहा है अब इसको image बन रहा है वो दूर बन रहा है तो इसको farsightedness जो बोला गया अब इसके लिए हम क्या करेंगे इसकी correction के लिए आपको बता है इसमें हम use करते है convex excellence convex excellence जब हम इसको इसमें यूज कर लेते हैं तो ये द्वारा से इसका जो image होता है वो आपका कहां पर बनता है यहां पर वो retina के ओपर ही यहां पर बनता है फिर जब इसमें हम एक particular power का convex lens जो हो लगा देते हैं तो इसका near point द्वारा से वो बहां पर ही वो आ जाता है और इसका जो image की formation होती है फिर वो exact retina के उपर होती है लेकिन यहाँ पर हमें convex lens का use करना पड़ता है तो यह थे दोनों defect mypia and hypermetropia ठीक है तो hope है कि आपको इस दोनों defect जोबों clear हो गया होंगे आज के लिए बस नहीं thank you